नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे ऑनलाइन लेक्चर सीरीज में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। Discrete structure and theory of logic subject में आज हम डिस्कस करेंगे types of set के बारे में। इसके प्रीवियस लेक्चर में हमने इंट्रोडक्शन और रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट का डिस्कशन किया था, जो कि Set Theory के अंदर में आता था। इसको आप वन बाय वन हमारे आई बटन में जाकर प्रीवियस लेक्चर में देख सकते हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे types of set के बारे में। types of set में यहाँ पे नंबर्स ऑफ सेट दिए हुए हैं, उसके डिफिनीशन एग्जांपल के साथ हम वन बाय वन एक्सप्लेन करेंगे। थोड़ा सा रिकॉल करते हैं हम, हमने प्रीवियस लेक्चर में रिप्रेजेंटेशन ऑफ सेट पढ़ा था, जिसमें दो टाइप के रिप्रेजेंटेशन, एक रोस्टर फॉर्म और दूसरा सेट बिल्डर फॉर्म को डिटेल में देखा था। यहाँ पे वो हेल्प करेगा आपको बेटर समझने में। अगर आप प्रीवियस लेक्चर नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसको देख के जरूर आइए, आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। पहला पहला है singleton set. Singleton set से मतलब क्या है कि जैसा कि नाम ही है इसका, यहाँ पे सिंपल सा मतलब है कि जो सेट में एलिमेंट होंगे वो सिंगल एलिमेंट होगा, मतलब मोर देन वन एलिमेंट नहीं हो सकता क्योंकि singleton set है। तो यहाँ पे एग्जांपल देखें तो यहाँ पे दिया हुआ है जैसे सेट ए इक्वल टू, उसमें जो set element है केवल केवल एक एलिमेंट है जिसका नाम है वन। तो यहाँ पे इस तरह से हम इसको कह सकते हैं singleton set है। दूसरा अगर देखें, दूसरा एक एग्जांपल दिया है, ये देखिए ये रो, रोस्टर फॉर्म में दिया हुआ है, और दूसरा जो एग्जांपल है वो सेट बिल्डर फॉर्म में है। ठीक है, generally set builder form roster form का डिटेल आपको समझ में आ ही गया होगा। तो यहाँ पे अगर हम देखें दूसरा दूसरा एग्जांपल में भी क्या कर रहा है, x, x is a even prime number. अब कोई प्राइम नंबर बताइए ऐसा जो इवन हो, तो आपके दिमाग में केवल केवल एक ही नंबर आएगा टू, इसके अलावा और कोई नंबर नहीं हो सकता। मतलब कि इस सेट के अंदर केवल एक ही एलिमेंट है टू, तो ये भी क्या हो गया, singleton set हो गया। दूसरा बात करते हैं हम अगर empty set का, तो empty set में और इसको हम एक और नाम से जानते हैं null set, या तो empty set कहें या null set कहें। नाम से समझ में आ रहा होगा कि यहाँ पे किसी ऐसे सेट की बात हो रही है जिसमें कोई भी एलिमेंट ना हो, मतलब एक भी एलिमेंट ना हो, तो उसको हम कहेंगे empty set या null set. इसको डिनोट करते हैं किससे हम, फाई से। ये फाई का सिंबल है, फाई से डिनोट करते हैं। किस तरह से, एग्जाम्पल की तरह पे, जैसे ए इक्वल टू हमने फाई लिख दिया, ए इक्वल टू फाई लिखते ही क्या हो गया, एक आपका ये आ, समझ में आ जाना चाहिए कि यहाँ पे कोई भी एलिमेंट नहीं है सेट में। दूसरा तरीका लिखने है, लिखने का है कि A equal to curly brace open और क्लोज के अंदर हम ब्लैंक रखें, कोई भी एलिमेंट नहीं लिखें। अगर ब्लैंक है that means empty set या null set है। एक चीज और ध्यान रखिए, अगर हम ऐसे कहीं लिख दें A equal to curly brace के अंदर फाई, इसका मतलब null set नहीं है, क्योंकि देखिए null set कब होगा, जब ये ब्लैंक, ब्लैंक होगा, यहाँ मतलब, अ, करली ब्रेस के अंदर कोई एलिमेंट नहीं, लेकिन यहाँ पे ये फाई है तो इसको काउंट किया जाएगा कि एक फाई नाम का सिंबल है जो कि एलिमेंट की तरह काम कर रहा है यहाँ पे, तो ये ब्लैंक, ये Empty set या null set नहीं कहा जाएगा। मीन अगर यहाँ पे नहीं होगा तब ये हो जाएगा, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल एक और देखते हैं इसका Empty set का। जैसे यक्स, यक्स, अ, यहाँ पे जो डिफाइन किया हुआ है, यहाँ पे x means कोई एलिमेंट होगा और x किसमें बिलोंग करेगा, नेचुरल नंबर n में, और n की वैल्यू क्या होगी, 5 से ग्रेटर 3 से लेस। कोई ऐसा नंबर है जो 5 से ग्रेटर और 3 से लेस हो, मतलब कोई सिंगल नंबर ऐसा जो 5 से ग्रेटर भी हो और उसी टाइम 3 से लेस भी हो, कोई ऐसा नंबर नहीं है। जब कोई नहीं ऐसा नंबर नहीं है मतलब ये Set क्या हो जाएगा, फाइव, इसमें कोई भी एलिमेंट नहीं होगा, इसलिए इसको कहा गया Empty set, ठीक है। थर्ड अगर देखें finite set. Finite set मतलब यहाँ पे आपको समझ में आना चाहिए कि यहाँ पे किसी ऐसे Set की बात हो रही है जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट क्या है, फाइनाइट है। फाइनाइट मीन्स काउंटेबल, जिसको इजीली काउंट किया जा सकता है कि इसमें नंबर ऑफ एलिमेंट कितने हैं। अगर कोई ऐसा एलिमेंट जिसको काउंट नहीं कर पाए कि इसमें कितने हैं तो वो इनफाइनाइट आ जाएगा, जो कि दूसरा कैटेगरी आएगा अभी आगे। तो Set, uh, sets है finite number of element is called finite set. Example के तौर पे A equal to A, A is a whole number less than 20। अब समझ में आएगा आपको मतलब कि यहाँ पे जो एलिमेंट आएगा ए, ए मीन्स यहाँ पे वेरिएबल लिया और ए को डिफाइन कैसे किया कि यहाँ पे जो भी नंबर आएगा वो होल नंबर होगा और 20 से लेस होगा, मतलब अब रिस्ट्रिक्शन लग गया ना कि 20 ज़्यादा तो हो ही नहीं सकता, मतलब काउंटेबल है, तो ये हो जाएगा आपका finite set. दूसरा देखिए ऐसे B equal to A B C D A, यहाँ भी काउंटेबल है, कितने Set है, कितने सेट ऑफ एलिमेंट है, सेट ऑफ एलिमेंट यहाँ पे अगर एलिमेंट काउंट करेंगे तो 5 एलिमेंट है, मतलब ये भी किसमें है, finite set में। ऐसे आप समझ सकते हैं फाइनाइट और Infinite set क्या है। Infinite set देख लीजिए यहाँ पे, set having infinite number of element, मतलब कोई ऐसा Set जिसमें नंबर ऑफ एलिमेंट हम डिसाइड न कर पाए कितना है, इनफाइनाइट टाइम्स है, तो वो सारे क्या हो जाएंगे, इनफाइनाइट। जैसे एग्जांपल के लिए हम बोलते हैं यहाँ पे A equal to X set A, A set A और बी है, यहाँ पे दो Set लेके चल रहे हैं, X equal to X that X is a odd number. अब ऑड नंबर तो लिख दिया लेकिन लिमिट नहीं दिया कोई, तो कहाँ तक जाएंगे हम, मीन्स इनफाइनाइट टाइम लिमिट चल जाएगा। मतलब अगर हम स्टार्ट करें सब कुछ 1 से, तो 1 3 5 7 9, ये कितना हो जाएगा, इनफाइनाइट चलता जाएगा, रुकेगा नहीं ऑड नंबर केस में। तो ये हो गया Infinite set. ऐसे देखिए दूसरा वाले में क्या हुआ है, 2 4 6 8 10 dot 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 का मतलब ही क्या है, इनफाइनाइट, कहीं रुकना ही नहीं है, तो ये भी क्या हो गया, Infinite set. क्लियर है, समझ में आ गया होगा।
नेक्स्ट, कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और इस जो लेक्चर हम डिस्कस कर रहे हैं सारे का हैंड रिटन नोट्स आपको वीडियो में डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से जाके लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं, आपको इसको नोट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो नेक्स्ट आते हैं equal set. Equal set, अब equal set जैसे नाम से क्या लग रहा है आपको, इक्वल मतलब कि इक्वलिटी, कहीं ना ऐसा नहीं दो या तीन या कोई नंबर ऑफ सेट होंगे जिसमें इक्वलिटी होगी। तो किस चीज़ की इक्वलिटी होगी, दो चीज़ की इक्वलिटी यहाँ पे हम मेजर कर रहे हैं। पहला इक्वलिटी क्या होगा, सपोज कि दो सेट हैं और वहाँ पे एक सेट में नंबर ऑफ एलिमेंट और दो दूसरे सेट में नंबर ऑफ एलिमेंट, अगर नंबर ऑफ एलिमेंट दोनों में सेम है तो एक क्राइटेरिया सेटिस्फाई करता है इक्वलिटी का। दूसरा क्राइटेरिया क्या होता है कि उसके एलिमेंट भी सेम होने चाहिए, मतलब जो एलिमेंट सेट ए में है वही एलिमेंट सेट बी में होगा तो इक्वल कहा जाएगा। जैसे सेट ए में देखिए एक दो तीन चार, कितने नंबर ऑफ एलिमेंट है, चार, इसमें भी कितने नंबर ऑफ एलिमेंट है, चार। अगर हम कंटेंट की बात करें जो एलिमेंट है तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर है, यहाँ पे वन टू थ्री थ्री है, मतलब नंबर ऑफ एलिमेंट और एलिमेंट दोनों सेम है, तो इसको हम कह सकते हैं ए इक्वल टू बी, मतलब set A equal to set B. Clear है दोनों चीज, मतलब यहाँ ध्यान रखना कि having same, same and equal number of elements. Next equivalent set. अब equal set और equivalent set में बहुत ही थोड़ी सी डिफरेंस है, उस डिफरेंस को समझने की समझने की जरूरत है आपको, क्योंकि ये कंफ्यूजन होता है यहाँ पे equal set और equivalent set में। देखिए equivalent set क्या हो रहा है यहाँ पे कि equivalent set are those which having same number of element. Number of element तो सेम होगा, मतलब अगर सपोज दो सेट हैं तो एक में पांच सेट पांच एलिमेंट है, दूसरे में भी पांच एलिमेंट है, अगर ऐसा है तो ये क्राइटेरिया सेटिस्फाई करता है। बट एलिमेंट में भी डिफरेंट, लेकिन एलिमेंट जो है वो डिफरेंट हो सकता है, यहाँ पे जरूरी नहीं है कि सेम हो, डिफरेंट हो सकता है। जैसे एग्जांपल तौर पे हमने लिया A equal to set A में A one two three four, set B में लिया ए बी सी डी, तो आप समझ सकते हैं यहाँ पे कि ये दोनों में नंबर ऑफ एलिमेंट तो सेम है, लेकिन डिफरेंस किसका है, एलिमेंट का डिफरेंस है, तो ये क्या आ जाता है, equivalent set. अच्छा ये चीज बताइए कि ए इक्विवेलेंट होगा कि नहीं, ध्यान दीजिए जो इक्वल है वो इक्विवेलेंट तो ऑलरेडी है, मतलब इक्वल जो है उसको हम इक्विवेलेंट भी कह सकते हैं, लेकिन सारे इक्विवेलेंट को हम इक्वल नहीं कह सकते, क्योंकि यहाँ पे एक क्राइटेरिया जो डिफरेंस वाला है एक कंपलसरी नहीं, एक कंपलसरी नहीं है कि डिफरेंट हो, सेम भी हो सकता है, लेकिन डिफरेंट तो भी इक्विवेलेंट माना जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आता है Subset. ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अभी तक जितने हम देखे इसमें सबसे इंपॉर्टेंट Subset है, इसी से क्वेश्चन जनरली एग्जाम में आता है। तो देखिए Subset क्या होगा? Let A will be called subset of set B. मतलब जनरली दो सेट होंगे, सपोज एक सेट ए है एक सेट बी है, तो हम कह सकते हैं A is a subset of B, लेकिन कब कहेंगे? If all the element of A belongs to set B. A के सारे एलिमेंट बी में भी अगर हैं तो हम कह सकते हैं A is a subset of B. Denote किससे करेंगे? डिनोट करने के लिए सिंबल यूज करेंगे हम। ये सिंबल देखिए, इस तरह से हम यूज करेंगे सिंबल। और एग्जाम्पल तरफ देखिए, ए इक्वल टू ए, जो ए इक्वल टू हमने सेट लिया है, इसमें कितने एलिमेंट? तीन एलिमेंट है, thirty three, sixty six, ninety nine. और दूसरे सेट में हमने लिया बी में eleven, twenty two, thirty three, sixty six, ninety nine. अब देखिए क्या क्राइटेरिया सेटिस्फाई कर रहा है, ए के हर एलिमेंट 33 इसमें है, हाँ यहाँ बिलोंग कर रहा है, 66 बिलोंग कर रहा है, 99 बिलोंग्स कर रहा है, मतलब हम कह सकते हैं A is a subset of B. अब यहीं से एक और कंसेप्ट समझ में आएगा, कभी-कभी सबसेट के साथ साथ आपसे पूछ जाता है सुपर सेट, इसी का एक सब टॉपिक है सुपर सेट। सुपर सेट क्या हो सकता है? अगर इस तरह से लिखा हुआ तो हम इसको कह सकते हैं B is a superset of A, या सिंबल इस तरह से लिख सकते हैं B is a superset of A. तो सुपर सेट के केस में हम क्राइटेरिया ही होना चाहिए। अब क्राइटेरिया मतलब समझ लेंगे ना, जैसे A is a subset of B, तो हम इसको कह सकते हैं B is a superset of A. Clear है ना, इतना डिफरेंस है, बाकी सब सेम है। नेक्स्ट कुछ प्रॉपर्टीज है सबसेट की, उस प्रॉपर्टीज को ध्यान दीजिए क्योंकि आगे एक काम आएगा। पहला प्रॉपर्टी क्या है, phi is a subset of every set. Phi मतलब क्या था यहाँ पे अभी देखे थे नल, जब नल है, नल मतलब कोई एलिमेंट तो है ही नहीं, तो उसको हम बाय डिफॉल्ट मान के चलते हैं phi is a subset of every set. Her, her set का सबसेट आपका हो सकता है फाई। दूसरा, if A is subset of B, ये देखिए सबसेट का सिंबल है, A is a subset of B and B is a subset of A, then हम कह सकते हैं A equal to B. Example में समझिए, क्या हम इसको कह सकते हैं A is a subset of B? देखिए यहाँ पे वन का एलिमेंट यहाँ भी है, टू यहाँ भी है, थ्री यहाँ भी है, फोर यहाँ भी, मतलब हम कह सकते हैं A is a subset of B. क्या हम ये भी कह सकते हैं B is a subset of A? B के एलिमेंट इसमें होने चाहिए, बिलोंग करने चाहिए, वन यहाँ बिलोंग कर रहा है, टू थ्री फोर बिलोंग कर रहा है, मतलब ये भी कर रहे हैं B is a subset of A, then हम कह सकते हैं ए इक्वल टू बी। तो ये क्या है, दोनों की इक्वलिटी है, मतलब एक प्रॉपर्टी है इक्वलिटी समझने के लिए कि इक्वल दो सबसेट इक्वल कब होगा, जब दोनों का सबसेट ए, ए का सबसेट बी, बी का सबसेट ए दोनों हो, उस केस में हम कह सकते हैं इक्वलिटी इक्वल है। तीसरा case, A is a subset of B and B is a subset of C, then हम डायरेक्टली कह सकते हैं A is a subset of C. यहाँ पे ट्रांजिटिविटी वाला रिलेशनशिप है, जैसे ए बी का सबसेट है और बी किसी सी का सबसेट है, तो हम कह सकते हैं ए इज ए भी सबसेट है सी का। जैसे एग्जांपल तौर पे अगर हम यहाँ पे सी एक बढ़ा लें, अगर हम यहाँ ले लें one two three four five six seven, तो आप देखेंगे क्या हो रहा है। ए हम कह सकते हैं A is a subset of B है ही, क्या B is a subset of C है?
सारे एलिमेंट हैं। हम तो डायरेक्टली फिर ये भी कह सकते हैं A is a subset of C. Check कर लीजिए ए के सारे एलिमेंट यहाँ पे होंगे, बिलोंग्स कर रहे होंगे, तो ये भी हो जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका प्रॉपर Subset. अच्छा, प्रॉपर Subset और Subset में भी माइनर डिफरेंस है, जैसे कि equal set और इक्वलिटी में था, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ प्रॉपर Set में क्या लिखा है, if A is a subset of B, मतलब ए तो बी का Subset हो, and at least one element of B which does not belong to the set A, मतलब एटलीस्ट एक एलिमेंट इसका बी का ऐसा होना चाहिए जो ए में, Set ए में ना हो, then हम कह सकते हैं A, A is a proper subset of B. Denote किससे करेंगे, ध्यान दीजिए, A proper subset of B इस तरीके से। देखिए जैसे यहाँ पे नीचे बार लिखा है और लाइन लिखा हुआ है ना, यहाँ पे ऐसा नहीं होगा, तो क्या होगा, प्रॉपर Subset. एग्जाम्पल के लिए देखिए, क्या हम इसको जो ए और बी है, क्या ए को हम प्रॉपर Subset ऑफ बी कह सकते हैं? क्राइटेरिया देखिए, A is a subset of B तो है, क्या इसका कोई एक एलिमेंट ऐसा जो इसमें नहीं है? हाँ, अलेवन और ट्वेंटी टू दो एलिमेंट ऐसे हैं जो इसमें नहीं है, मतलब हम इसको ये भी कह सकते हैं, इसको ये भी कह सकते हैं हम A is a subset of B, A is a proper, proper subset of B कह सकते हैं। लेकिन इस केस में ध्यान दीजिएगा, इस केस में, इस केस में हम A is a subset of B तो कह सकते हैं, लेकिन A is a proper subset of B नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि इसके, इसमें कोई ऐसा एलिमेंट नहीं है जो कि यहाँ पे ना हो। समझ में आया ना डिफरेंस? तो यही माइनर डिफरेंस है। इसके बाद दो Set और यहाँ पे है, universal set. Universal set means universal set is a set contain all the element of rest of the set. अब थोड़ा सा यहाँ पे ट्रिकी है, समझिएगा। Universal set मतलब क्या लिया जा रहा है, डिनोट किया जाएगा यू से। Universal set मतलब एक ऐसा Set जिसमें आप जो भी Set सोच सकते हैं वो Set के एलिमेंट वहां पे ऑलरेडी हैं, तो क्या हो जाएगा, universal set. जैसे एग्जाम्पल के समझिए, जैसे ए दिया हुआ यहाँ पे Set और बी दिया हुआ Set, अगर हम इसका ए, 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 मान के चलें कि इसका universal set, तो इसका universal set क्या होगा, you equal to, मतलब एक universal set ऐसा होगा जिसमें ए भी एलिमेंट होगा और बी के भी एलिमेंट होगा। मतलब यहाँ पर हो सकता है वन टू थ्री फोर और A B C D A हो जाएगा, ये universal set हो जाएगा इस केस में, ठीक है। अगर कोई और सपोज कोई और Set है तो उसके भी एलिमेंट इसमें आ जाएंगे, तो हो जाएगा universal set, ठीक है। डिसजॉइंट Set क्या होगा? डिसजॉइंट Set मतलब कि कोई, अ, नंबर्स ऑफ Set हैं, नंबर्स ऑफ Set हैं और उस Set में कोई भी एलिमेंट किसी में कॉमन नहीं है, कोई Set कॉमन नहीं मतलब कि सब में डिफरेंट डिफरेंट है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे इसी के एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे देखिए ए इक्वल टू यहाँ पे है, बी इक्वल टू दूसरा Set है, क्या इन दोनों में कोई Set कॉमन है?
यहाँ पे देखिए कोई भी एलिमेंट कॉमन है, वन टू थ्री फोर है यहाँ पे, ए बी सी डी, कोई भी कॉमन नहीं है, ठीक है। जब कोई भी कॉमन नहीं है दैट मीन्स डिसजॉइंट सेट, जिसको हम कहते हैं इंटरसेक्शन नाम से मानते हैं। मतलब कि अगर इसका हम ए इंटरसेक्शन बी निकालें, ए इंटरसेक्शन बी निकालें तो क्या आएगा, फाइव। फाइव मतलब इसमें कोई भी एलिमेंट ऐसा नहीं है जो कॉमन है। तो डिसजॉइंट सेट में हम इंटरसेक्शन मान के चलते हैं, यूनिवर्सल केस में यूनियन मान के चलते हैं। जो यू लिखा है इसका मतलब यूनियन समझिए कि यूनियन हो रहा तभी ये क्या होता है, एक तरह से कंबाइन हो जाता है। तो होप सो ये सारे समझ में आ गए होंगे आपको। कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में कीजिएगा। इसके बाद वाले लेक्चर में हम एक टाइप है पावर सेट जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उसका थ्योरेटिकल क्वेश्चन आता है, उसका प्रूफ आता है, उस पर बेस पे न्यूमेरिकल आते हैं आपके एग्जाम में। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम पावर सेट को ही डिटेल में डिस्कस करेंगे। Thank you so much.